आई गुरू किर्पा करो हो दीन के दाते मेरा गुण अव गुण ना विचार हो को माटी का ग्यादो पैस्वामि मानसकी गत्य एही गुरू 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 प्यारी साथ संगजी गुरू फते प्रवान गुरू वाहे गुरू जी का खलसा वाहे गुरू जी की फते दन गुरू गुरू ग्रंच साहिव दे जितने वी बोल हन वो काव दे रूप विचहन कवीता दे रूप विच्छन हिंदी विच्गन देने कवीता ते पंजापी विच्गन देने का कोई गल करनी होवे गा के गल करनी और किसी सवाल दा जबाब देना होवे होवे गा के मैंनो एक गल जेते आई गुरुनानक साहिब महराज नो जे किसे ने सतकार दिता अदब कीता तो किसे ने गुरुनानक नो भूतना भी आखिया बिताला भी आखिया कोई आखे भूतना को कहे बिताला कोई आखे आदमी नानक बेचारा कई दफा मैं सोचना कि गुरुनानक साहिब महराज लोकां दे भूत उतारना आई सी पर लोकां ने गुरुनानक नो इभूतना कैचडिया गुरुनानक साहिब महराज जगत नो ताल दे नमस्ते आई सी जीवन दी जाज सिखाना आई सी पर गुरुनानक नो ही बिताला कह देता बिताला है जीवन दा कोई टंग नहीं है टंग नहीं कि गुरुनानक साहिब महराज जगत नो तंग सिखाना नहीं कि कि में जीवना है पर गुरुनानक नो ही कह देता गई दंगा बिताला क्योंकि मन को दी ये फितरत है कुछ आलमादा कहना है कि घरिविच कोई इलाही जोत जगी होए तो शरीक उस तो लाहा नहीं खट सकते क्योंकि शरीक होने नहीं जे किदरी कोई जोत जगी होए तो मितर उना तो लाहा नहीं लाह सकते वो कह देने ने एता सड़ मितर है और कई दफ़ा तां परिवारदे बंदे भी कह छड़ देने एता कुछ भी नहीं है फिर जे किदरी गल आखी ए पिंड दी पिंड वासियां दी एत्यास पढ़ के लेखो के हजरत मुसा नो इलाम होया अपना मुलक छड़ना पया हजरत ऐसा नो इलाम होया अपना इलाका छड़ना पया जे हजुरत मौमद नो निरंकार दी खबर होई, खुदा दी खबर होई और नभी अपना इलाका छड़ना पिया, मका छड़ना पिया, मदिने चले गए और जे किदरे गल करी इमातमा बुद्ध दी, तो सारा जीवन अब जी विहार कर दे रहे जिते जिते विहार कर दे रहे, विचलन कर दे रहे, उसे इलाके नो अजसी विहार केंदे और गुरु नानुक साहिब दी गल करिये, आप जीनों भी अपना इलाका छड़ना पिया और करतार पुर साहिब गुरु अंगद दीव साहिब जीनों अपना इलाका छड़ना पिया, गुरु अमरदास जीनों भी छड़ना पिया, गुरु रामदास साहिब जीनों भी छड़ना पिया कारण की क्योंकि जिड़े नगर वासी होन देने वो बहुता लाहा ने खट पान दे यह हकीकत है अज भी जिड़े वसी पिंड जाने है ते कुछ लोग कह देन देने फलाने दा मंडा या जिड़ा बच्पन दे विचे कछेरे विच दे बन्यान विच गुमदा से वो ही तस्वीर उना दे सामने वो ही तस्वीर तो जितने भी शरीकन वो नहीं लेपान दे मितर नहीं लेपान दे परिवार दे नहीं लेपान दे और कई दफा नगर वासी भी नहीं लेपान दे मैं अर्द करड़िया सी जितनी भी बानी है काव रूप विच कवी तारू लेज़ कल मैंनू मेरी मितर हर्श्विंदर से इक गल कह रेसी है कि जिकर पुराने गाने सुनिये उन विच भी रब्दी जलक मिल दिये रब्दी खुश्पू मिल दिये अकीकत है किदरे पुराने गीत पुराने गाने आप जी सुन लगो ते उन दा आप जी विशा चैंज कर दो नायक नाई का एक थांते तुसी खुदनो बिठा दो दुझे थांते रबनो बिठा दो फिर ओ गीत सुनो दुसी तो हर एक गीत कुछ ना कुछ दे रिया है और अजो के समेदे गीत सुन के विखो कुछ भी नहीं ना मेनिंग दा पता ना पंक्ती दा पता कोई पता नहीं लगे दा किस तरह ने गीत चल रहे हैं कभीर साहब नो करना पिया कि यह जो इलाही बोलहन जो इलाही गीत है इसनो अजो के समेदा गीत ना समझ लेना लोगा ने समझ ले लोग जाने एह गीत है एह तो ब्रम बीचार तो पुरातन समेदे गीतां विचे भी ब्रम दी विचार होंदी से और पगतां ते संता मा पुरशां दे बोलां विचे गीतां विचे भी रब दी खुशबुए रब दी खुशबुए मैं अर्द करड़ेया से जदों कोई गल कहनी होवे कवीता दे विच काव दे विच ते बहुत संदर टंगनाल गल कहनी होवे ते ओदे विचे फिर सारा लेणा पेंदा है छंद अलंकार दा ये अलंकार की है किसे गल नों कहना होवे संदर टंगनाल कही है विच अलंकार रखने पेंदेने अबुशन रखने पेंदेने जिवे इस तरी दी शोबा वदानी होवे तो अबुशन चाहिए देने गैनने चाहिए देने और जी कावदी शोबा वदानी होवे तो फिर अलंकार चाहिए देने वक्रे वक्रे किसम दे अलंकार होँदेने अनुपरास अलंकार यमक अलंकार लाटानुपरास अलंकार शलेश अलंकार बहुत किसम दे अलंकार होँदेने फिर जिड़ी पंगती उचारन वाई है उदा तोल पूरा हुए उदा भोल पूरा हुए उसनों केंदेने छंद छंद दी चाल पूरी करने हुए आप जीनों खबर है आप जी जिदों सुखमनी साथ बढ़ देओ ते उदे विच एक शबद आउंदा है तोटी गांधन हार गुपाल ये जीड़ा गगा अखर है इसनों दो मातरमा लगिया हुए यानि ओडा भी है और खडवी है और कई दफ़ा सुखण शबद आया है उसने भी ससे नों और खडवी है ते ओडवी है दो-दो मातरमा और केड़ी मातरा छड़ोगे ते केड़ी मातरा उचारन करोगे क्योंकि एक ही उचारन हो सकते ये दूजी नहीं ये बहुत पुराणी गल है करीब करीब 92 दिगल है ते कुस्ता की माफ मेनों गल कैन देना मैं किसी ते व्यंग नहीं कर रही है क्योंकि मैं पोगिया हुया है को जी वनब गुरुद विच ग्रंती सेंग दाताजां सेवाधरां दा जांपरबन का दा जीडा पुरुँपश्ता हुन दा इमें हुन दाए जमें सस्ती नू दा माफ करना मैं आप पोगिया हुया है चलता ही रहन दा चगडातो तू मैंréeकल चलती रहन दी प्रिबंदक सज्जनों बिठा गे हैं। मैं एक गल्दसो पाठ कर देओ। कर लगे हैं कर देओ। सुख्मनी साहिब मैंनो कंठ से आदे। मैं अर्ज कीती यह टूटी गांडन हार गुपाल। यह देविच दो मातरमा क्यों लगिया ने मैंनो एदस भेल। तो मैंनो की कहन दा। ज्याने दी तैनों की पता वो गल्ती नाल लग गई होगी। इह रान होगी हैं गल्ती नाल। फिर मैं अर्ज कीती जिथे गुरु कर दे कथा वाचक। गुरु कर दे सेवादार गुरु घर दे ग्रंथी साहिब। उन्हों दी पकड होवे गुरुबाणी दी उत्य प्रबंदक से जिना दी भी पकड होनी चाहिए गुरुबाणी दी इत्यास दी। के गुरु साहिब की करने। मैं अर्ज कर दिया सी इस दो मात्रों इस करके लगिया हैं। कि एक मात्रा उचारंदे विच कम आउंदी हैं। कि दूजी मात्रा विच्छा करंदे कम आउंदी हैं। जिवें उचारंटा करना है गुपाल। तोटी गांधन हार गुपाल। आप जी ने करना गुपाल दा मिनिंग की गंदा है। तो शाहिब ने होडा रखिया वया उपर कि गुपाल तुम्राज गुपाल ही है। कि दरे कुछ होर ना समझ लेना दुसी। और गुपाल तुम्राज जो धर्ती दा पालक, धर्ती दा रखियक, रिजक देन वाठा। तो जीड़ी एक मातरा है वो उचारन वासते, दोजी मातरा कथा करन वासते, व्याख्या करन वासते है। तान करके छंद दी चाल पूरी होवे, छंद दा तोल पूरा होगे। नहीं ता अखेरी विचे एक शबद दा उचारन होर टंग नाल हो रहा है। ते दोजी पंगती दा उचारन होर टंग दा नाल हो रहा है। मेल नहीं खा रहा है। वो फिर चीज चंगी नहीं लग दी। सलोक उसनों कंद ने के थोड़े शबदां विचे बहुत वड़ी गलग है जानी है। सलोक एवी छंद दा एक रूप है। और चंद दा एक दूजा रूप है संसकर्ट विच उसनों कंद ने दोहा सूरठा। छपपे चंद कुंडलियां इस सारे चंद दे रूपने। पंजापी विच उसनों कंद ने दोहे रहा। हिंदी विच दोहा पंजापी विच दोहरा। दोरे तो मराद है एक पंग्ती विच कोई गल कैनी दोजी पंग्ती विच जबाब देना एक पंग्ती विच सवाल है दोजी पंग्ती विच जबाब है दोरा हुण में एक छोटा जिया पुलेखा हुए क्योंकि साथे से एक जगत विछ कुछ बुलेखे पैह हुए ने खुछ बरपूर ना होण करके सी पादिने या संगत हैरान हो जान दी है एक रागी सिंग केंदा है गयानी जी मैंनों पजाव साल होगे कीतन कर दियां कर दियां जदो मैं अनन्द साहिब परदा सी तो मैं विस्माग दी दुनिया भी चला जान दे सी तो मैं पुछ बैठा की होन नहीं होन दा केंड लगे नहीं होन नहीं होन दा जिमेही अनन्ट साहिब राकीतन कर देयां मन उखड जन्दा है क्यों उखड दे तो उसने जबाब देता शुरुवात कर देयां रामकली महला तीजा अनन्ट तो सिरलेख है रामकली राग और गुरु नानक साहिब दीद्ती जी कोया गुरु अमर्दास ते जदो कीतन कर दियां कर दियां से पांच देयां आनन्द सुनों वड़ पागी हो सगल मनौरत पूरे इत्थे आके बिर्ती उखड जन्दी है क्यों क्योंकि कुझ समा पहला मन्जी साहिब तो गथा चल रही से ते उदे विच जिकर कीता से कि अखीरलियां दो पौडियां गुरु रामदास साहिब जी ते गुरु अरजन देव साहिब जी आने केंदे ने समझ नहीं आ दी है जे ए बोल गुरु रामदास साहिब जी होंदे गुरु अरजन देव साहिब जी होंदे तो लिखिया होना रामकली मैला चाओ था जहां पंजबा लिखिया होना है पर इत्थे ता कुछ भी नहीं खूब हूँ इसे तरह दोहरा दिवी गल की ती कथा की जुड़ी वह ये जो की मिध्यास है त्यान देनाल सुणना एह हकीकत नहीं कथा मिध्यास है गुरु तेकबादर साहिब ने सलोक मैला नमा दे बौल लिखे जदों पिंजड़े विच कैद सी चांदनी जोग मैं फिर अद्ध करा एक गाथा मिध्यास है तो जदों गुरु तेकबादर साहिब ने सलोक पूरे की ते फिर दोहरा लिखिया तो गुरु गोबिन सिंग माराज उन्हों कह रहे ने कि हुण मैं पिंजड़े विच कैद बल छुट गयो मेरी ताकत खतम हो गई है बंधन परे मैं बहुत किसम दे बंधना विच पैगे हां मेरे तो कोई उपाव नहीं हो रहे है कछू नहों तो पाए उन्हों गौर मतालग करिए गुरु तेकबादर साहिब कह सकते ने गल कि मैं होन बंधन विच पैगे हैं मेरे तो कोई उपाव नहीं हो रहे है मेरे तो कोई जुगती मेरे सामने नहीं कहने ने फिर गुरु गोविन सिंग महराज ने जबाब दिता धुजे दोहरे विच कहने नहीं बल भी हो जाएगा बंधन भी छुट जानगे फिर कई कहने ने एक दोहरा गुरु गोविन सिंग रहे पर ऐसा भी नहीं है जे किदरे ए दोहरा गुरु गोविन सिंग दा हुनदा उत्थे फिर लिखिया हुनदा गुरु गोविन सिंग दा नाम जहां पात्षाही दस्मी पर कोई इशारा नहीं है हुण मैं इसने दोहरे दाभाव आप जिदे सामने रखा धन गुरु तो एक बादर साहिब माराज कहने ने कि जिदो कश्मीरी पंडित मेरे को लाए और अरंग जे ने फत्वा जारी कीता से न सारियां नो इसलाम धर मिच लग किया और इना दे विचे इननी ताकत नहीं रही किसी के में बचिये अपना इमान के में बचाईए अपना धरम के में बचाईए तो इना दा बल खतम हो गया से बल छुटकियो कि इना दा बल खतम हो गया कश्मीरी पंडितावल इशारा करके कहन देने जा हिंदू समाजवल इशारा करके कहन देने कि औरंग जेव दे सामड़े कोई नहीं बोल पा रहे है बंधन दे बिच बैगे ने बंधन की जा इसलाम कबूल करो जा फिर अब जीदा कतल कीता जाने उन्हें ना इसलाम कबूल कर सकते ने और ना ही कतल कछून होत उपाए कुछ भी उपाओ नहीं सुझिया पैसा पैसन तोक सिंग जी एक ठालिक देने कि जदो इस सारे दे सारे पंडित अमर नात पहुंचे ने विचार कर दे पैने के हुण की करी है उत्ते फिर एक पंडित ने किया कि जे किदर यसी बच सकते या इमान बच सकता है तो एक कोई ताकत है जो सड़ा इमान बचा सकती है एक कोई शक्ती है और ओ शक्ती अनंद पुरिसाइब दी अनंद मै तरती ते गुरू तेक बादर साहब ने उना दे कौल चले उना दे कौल गए ने ते गुरू तेक बादर साहब माराज गंदे ने कोहो नानक अब ओट हर एप रभू हुन तेरी ओट है तेरा साहर है दो दिन पहला हम एक जिकर कीता सी मेरा मित्र मैनों कहनदा ग्याने जी कागज ते लकीर खिचो में लकीर खिची पर लकीर सिद्धी नहीं खिची गई थोड़ी जी टेड़ी मेड़ी हो जाना दी है दो जेन भी किया तुसी भी लकीर खिचो ती जेनों किया तुसी भी लकीर खिचो सहरयां ने लकीरां खिचियां पर हलकी फुलकी टेड़ी मेड़ी होगी और फिर चाइदा है सहरा जिसनों इसी फुटा केंदे हैं और रखिया लकीर खिची लकीर बिलकुल से ही मैंनों करन लगए गया ने जी इस तो की भाव है मुराद की इस तो भाइक तुस्य रसो कहिंड लगी जद मसी बगेर सहरे दे लकीर खिती टेड़ी मिड़ी हो गए और जब मसी के सेड़ा सहरा लेकर लकीर खिती लकीर बिल्किल से दीया गए जे कुरूदे सहरे तो मगेर जीवन जी campaigns टेड़ा मिड़ा जीवन होएगा चलत कत ٹेडे तेडे तेडे और जे गुरुँदा सारा लेके जीवन जियांगे बिल्कुल सिद आओईगा जीवन बिल्कुल सिद आओईगा एक गुरुदे बोल ही कैंदने सूधे सूधे रेग चलो तुम नतर कुधक का दिवाई गेहरे जी सिद्धे सिद्धे नहीं चले तो फिर ऐसा धक्का लगदा है कि कितने ही ऐसे जीवहन टेड़े में डेचलन वाड़े केंदेने उन्हों दी जोनी देविट जाना प्या अब जी जित्थे खड़े हो एक चोराहा है अब जी चोराहे ते खड़े हो उन्हों जे किदरे खबे पासे तुरदे हो आप जी दी मर्जी है सजे तुरदे हो आप जी दी मर्जी है पिछे तुरदे हो आप जी दी मर्जी है अगामल तुरदे हो आप जी दी मर्जी है आप जी दी मर्जी है मैंनो किसे ने किस सवाल की था कहने लग कि ज्याने जी असी बलात नहीं करना चांदे केड़ी शक्ती करना दी साथे तो केड़ी शक्ती करना दी मैं अर्ज कीती तुसी दसो कहने लगे परमात्मा मैं कि परमात्मा विला बेठा वया है तेरे तो यह बलात कराएगा कहलने के फिर कौन करनदा है असी नहीं चानदे माडे कम करिये असी नहीं चानदे पाप करिये फिर क्यों हो जानदा है इस नो थोड़ा जियो समझना फिर मैं मूल पंक्ती दियाना रूहे जमीते तिन शक्तियां कम कर दियाने तिन और ये तिन ती तिन शक्तियां एक तो पैदा होगी है किड़ी शक्ति और जो की साइन्स केंदी है जिप परमानूनू असी तोड़ी है जिड़ा सब तो छोटा अनू है परमानू जिए उनू तोड़ी है ते तिन शक्तियां दर जनम होगा एलेक्ट्रोन, नीट्रोन, टोटोन